हेलो एवरीवन, आप बिना दूध के बिना मावे के सिर्फ मलाई से बहुत ही टेस्टी मिठाई बना सकती हैं। तो देखिए कितनी टेस्टी मिठाई बन जाती है और आप अपने घर की मलाई से सिर्फ एक दिन की मलाई से बहुत ही टेस्टी Barfi बना सकते हैं। बनाने का तरीका बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। तो पहली वीडियो में मैंने बताया था कि आप दूध पर मोटी मलाई कैसे लाएं, तो और इस बार मैंने ये मलाई से मिठाई बना करके दिखाई है जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। तो चलिए बनाने का तरीका आपको मैं बताती हूँ। तो ये मैंने एक दिन की मलाई ली है, जो मैंने आपको पहली वीडियो में दिखाई थी कि एक दिन में आप मोटी मलाई अपने दूध से 1.5 किलो दूध की ये मलाई उतरी हुई है। 1.5 किलो दूध से मैंने ये मलाई को उतारा है। तो इस मलाई से मैं बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाने वाली हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे और इस कढ़ाई में मैंने ये मलाई डाल दी है जो मैंने 1.5 किलो दूध से उतारी है। तो आप इतनी सारी मलाई कैसे उतार सकते हैं ये आप मेरी पहली वीडियो में जा कर के देख सकते हैं, जो मैंने कल वीडियो डाली थी। इस मलाई को हम थोड़ा सा गर्म करेंगे और इसे अच्छे से हम पका लेंगे। देखिएगा फ्रेंड्स, आज जो ये मिठाई बनेगी बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही अच्छी, एकदम सॉफ्ट और मुंह में जाते ही एकदम घुल जाएगी। इतनी टेस्टी मिठाई बनती है। अगर आपने एक बार बना लिया इस तरीके से तो आप हर बार इसी तरीके से मिठाई बनाना पसंद करेंगे। न आपको ज़्यादा मावा निकालने का झंझट, न किसी आपको मिल्क पाउडर का झंझट। आप देखिए झटपट ये हमारी मलाई गाढ़ी हो जाती है। बस इतना गाढ़ा आपको इसे करना है। और अब हम चलते हैं मिठाई बनाने की प्रोसेस में। तो ये मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने एक बड़ी कटोरी चीनी डाली है और इसमें हम 1 कप पानी डालेंगे। तो ये एक छोटा कप मैंने इसमें पानी का डाल दिया है। अच्छे से इस चाशनी को हम पकाएंगे और देखिएगा फ्रेंड्स, इस चाशनी को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये साइड से चिपकनी शुरू नहीं हो जाएगी। तो चाशनी बनने की क्या पहचान होती है, किस टाइम हम इसमें जो हमने मलाई को गाढ़ा किया है वो खोया सा बना है, कब हमें इसमें डालना है, ये सारी जानकारी आगे आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी मिठाई बनने वाली है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो अपने चैनल पर रोज़ लेकर के आती हूँ। तो देखिए ये हमारी चाशनी में अच्छे से उबाल आ गया है। चाशनी बहुत ही चिपचिपी सी हो गई है। तो इसी बीच मैंने एक थाली में घी लगा लिया है, क्योंकि इस थाली में हमें मिठाई को बनाना है। इसी में हम मिठाई को जमाएंगे।
और ये चाशनी हमारी गाढ़ी होनी शुरू हो गई है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमें इसे बीच बीच में चलाते रहना है और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से पकाएंगे ताकि जो चीनी है उसका एक भी कण इस चाशनी में रहने न पाए, अच्छे से वो घुल जाए, जिससे हमारी मिठाई बहुत ही टेस्टी बनेगी, एकदम सॉफ्ट बनेगी, बिल्कुल ऐसी मिठाई बनेगी जैसी हलवाई बनाते हैं। ये मैंने मलाई का इसमें खोया डाल दिया है, जो मैंने मलाई को गाढ़ा किया था, और इसे डाल करके अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है फ्रेंड्स। और ये हमारी बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनने वाली है। अच्छे से इसे हमें मिला देना है, अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ी देर इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। और जो ये प्लेट हमने घी लगा के तैयार कर ली थी, इसमें अब हम इसको पलट देंगे। तो देखिए बिल्कुल एकदम वाइट कलर की एकदम सफ़ेद चिट बर्फ़ी हमारी बन जाती है। जैसी हम मार्केट में बर्फ़ी खाते हैं, मार्केट से बर्फ़ी लाते हैं, बिल्कुल हलवाई जैसी बर्फ़ी ये घर पर आप बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये मैंने थोड़ी सी इस पर खरबूजे की गिरी डाल दी थी। आप चाहे तो इस पर कोई भी काजू, पिस्ता, बादाम काट करके डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मैंने इसे दबा दिया है और ये हमारी वो जो बर्फ़ी बनेगी देखने में भी सुंदर बनेगी और खाने में तो इसका जवाब ही नहीं है। इसके छोटे छोटे मैंने पीस काट लिए हैं। तो आप जैसी शेप में चाहे इसके ऐसे पीस काट सकते हैं। आप काजू कतली स्टाइल में भी इसे काट सकते हैं। ये मैंने चौकोर शेप में इसके बर्फ़ी स्टाइल पीस काट दिए हैं फ्रेंड्स। और अब हम इन पीस को निकाल लेते हैं। इन्हें अच्छे से एक प्लेट में हम सजाएंगे, जिससे ये बहुत ही सुंदर लगेगी देखने में। तो आपको धीरे धीरे से इनके सारे पीस आपको निकाल लेने हैं फ्रेंड्स। और आप भी दिवाली पर इस तरह से मलाई से घर पर बर्फ़ी बना सकते हैं, बिना कुछ बाज़ार से लाए, बिना मावा निकाले, बिना मिल्क केक के घर पर ऐसी बर्फ़ी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक बार आपने बना करके खा ली तो आप हर त्यौहार पर इसी तरह से मिठाई बनाना पसंद करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। और देखिए इसके मेरे जो पीस हैं ये सब अलग अलग कर लिए हैं। इन्हें अब हम एक प्लेट में सजा देते हैं। इस तरह से आप इन्हें एक प्लेट में सजा दीजिएगा फ्रेंड्स। दिवाली पर मिठाई का एंजॉय लीजिए और बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी आप घर पर ऐसे बना सकते हैं। तो आपको मेरी ये मलाई से बर्फ़ी बनाने की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और आप इस तरह से घर पर थोड़े से दूध से मोटी मलाई बना सकते हैं और इस मलाई से आप बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी घर पर बना सकते हैं फ्रेंड्स। अब मिलते हैं अगली नई वीडियो में अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते, thanks for watching.